हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study one YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, ssc cgl exam 2023 continuously आपके exam चल रहे हैं। इस वीडियो में 27 जुलाई second shift paper के बारे में बात करेंगे। तो आज आपकी cgl 2023 का 27 जुलाई का second shift का exam खत्म हो चुका है। second shift में जितने भी जीके, जीएस और करंट अफेयर से रिलेटेड आपके exam में क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों का बिल्कुल 100% सही व सटीक उत्तर के साथ exam analysis आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आज जिनका भी second shift में exam था वो सभी साथी इस पूरे वीडियो को ध्यान से एंड तक वॉच जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो second shift का पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि इनमें से किस कलाकार को United States National Endowment for the Arts की नेशनल हेरिटेज फेलोशिप से सम्मानित किया गया था। तो नेशनल हेरिटेज फेलोशिप से जाकिर हुसैन को सम्मानित किया गया था, जो कि तबला वादक हैं। ठीक है दोस्तों, तो जाकिर हुसैन इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि 18 से 50 आयु वर्ग के दुर्घटना प्रयोजन के लिए कौन सा बीमा लॉन्च किया गया था। तो इस हेतु प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना को लॉन्च किया गया। तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना आपका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, कुवत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ स्थित है? कुवत उल इस्लाम मस्जिद ये आपके दिल्ली में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? दिल्ली में स्थित है। तो दिल्ली इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि रसोई में एथेनोइक अम्ल को किस नाम से जाना जाता है? रसोई में एथेनोइक अम्ल को एसिटिक अम्ल के नाम से जाना जाता है, जिसका फॉर्मूला होता है C H three C double O H. ठीक है दोस्तों, तो जो कि इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से राज्य में स्थित है? राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के बिहार राज्य में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया second shift में कि व्यपगत का सिद्धांत किस वायसराय से संबंधित है? व्यपगत का जो सिद्धांत है वो लॉर्ड डलहौजी ने अपनाया था। तो लॉर्ड डलहौजी इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि सोनल मानसिंह भरतनाट्यम और किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। बात करते हैं सोनल मानसिंह के बारे में, तो ये भरतनाट्यम और ओडिसी शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि चितरंजन दास के साथ स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? चितरंजन दास के साथ स्वराज पार्टी की जो स्थापना की थी वो मोतीलाल नेहरू ने की थी। ठीक है दोस्तों, तो मोतीलाल नेहरू इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया किस वर्ष में डेमित्री मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी दी? डेमित्री मेंडलीफ ने जो अपनी आवर्त सारणी है ये 1869 में दी थी। तो 1869 इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था।
अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? तो ये आपकी पहली पंचवर्षीय योजना थी जो 1951 से चालू हुई थी जवाहरलाल नेहरू के काल के दौरान। अगले क्वेश्चन में पूछा गया किस बैंक ने भारत को कोविड टीकों के लिए 500 डॉलर दिए? ठीक है, तो ये दिए थे आपके वर्ल्ड बैंक ने, तो वर्ल्ड बैंक आपका राइट आंसर था। अगले क्वेश्चन में पूछा गया भारत में पहली एल्यूमिनियम फैक्ट्री कौन सी है? तो भारत में एल्यूमिनियम का पहला कारखाना सन 1937 में पश्चिम बंगाल की आसनसोल नामक जगह के जयनगर या जेके नगर में स्थापित किया गया था, जबकि हिंडाल्को की स्थापना सन 1958 में उत्तर प्रदेश के रेणुकूट नामक जगह पर की गई थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया मौलिक कर्तव्य का स्वरूप कैसा है? वैधानिक है, स्टैट्यूटरी है? तो मौलिक कर्तव्य वैधानिक कर्तव्य हैं और कानून द्वारा लागू किए जाएंगे। संसद वाई कानून उन कर्तव्यों और दायित्वों को पूरा करने में विफलता के लिए लगाए जाने वाले दंड का प्रावधान करेगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि फीफा वर्ल्ड कप 2026 का होस्ट कंट्री कौन होगा? तो फीफा वर्ल्ड कप 2026 का जो होस्ट कंट्री है वो यूएसए, कनाडा और मैक्सिको होगा। ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 की बात करें तो ये कतर में आयोजित हुआ था, जिसमें आपकी विजेता टीम रही थी अर्जेंटीना। अगला क्वेश्चन पूछा गया फ्री किक शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? फ्री किक शब्द का जो प्रयोग है वो फुटबॉल के खेल में होता है। सेकंड शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चन का exam analysis कर दिया। वीडियो का आनंद का धन्यवाद। पसंद आई लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।